आठ फरवरी की रात साढ़े सात बजे के लगभग डब्ल्यूसीएल शक्तिनगर कॉलोनी सावनेर में एक बंदर का बच्चा जो छत से नीचे जा गिरा, जिसकी जानकारी आकाश परतती द्वारा प्राप्त होते ही वन्यजीव प्रेमी श्याम गुड़ार तुरंत ही बंदर के बच्चे को रेस्क्यू करने पहुंचकर बंदर के बच्चे की हालत बहुत ही गंभीर होने से उसकी प्राथमिक जांच की गई। उसकी प्राथमिक जांच करने पर पता चला कि उसका कंधा उखड़ा हुआ था, उसके सिर में चोट लगी थी, जिसके कारण उसकी जुबान भी कुछ कट गई थी और पैर की एक उंगली भी कट चुकी थी। तो बंदर को तुरंत इलाज की आवश्यकता को देखते हुए तुरंत ही वन विभाग खापा की फॉरेस्ट गार्ड पंकज लमसे से संपर्क किया, जिन्होंने वन विभाग कलमेश्वर टीम से संपर्क कलमेश्वर वन विभाग रेंज ऑफिसर नौरकर मंगेश पांडे आदि अपनी टीम के साथ तुरंत ही घटनास्थल पहुंचे तथा जख्मी बंदर को लेकर वन विभाग की टीम nagpur के लिए रवाना हो गई। वन्यजीव प्रेमी श्याम पासवान की सूझबूझ तथा कलमेश्वर वन विभाग टीम की तत्परता से एक वन्यजीव के प्राण बचाने की कोशिश जारी है। वन्य जीवों के संरक्षण हेतु कार्यरत member of people for animal and animal welfare board of India के ग्रामीण स्तर पर कार्यरत वन्यजीव संरक्षण कार्यों की सभी स्तरों से प्रशंसा की जा रही है। INBCN NEWS के लिए सावनेर से संवाददाता किशोर ढुंडे की रिपोर्ट।